nikki tamboli को आई किसी खास की याद, khatron ke khiladi 11 की ये साथी बनी स्पेशल। khatron ke khiladi 11 का सफर हो चुका है पूरा, जहां ये सभी लौट चुके हैं अपने अपने घर। वहीं इतने महीनों तक ये सभी रहे थे साथ, वहीं अब सताने लगी है इनको अपनी दूरियां। ये सभी जब केप टाउन में थे तो अपने मस्ती भरे तस्वीरों को करते थे शेयर, वहीं अब लौटने के बाद भी अपने हसीन तस्वीरों को शेयर कर ये सभी खोए हैं यादों में। लेकिन nikki tamboli को सता रही है किसी खास की याद, जिसे वो अपने घर में भी कर रही है काफी ज्यादा मिस, जो इस सफर में बन गई थी उनके सबसे अच्छी दोस्त। ये कोई और नहीं बल्कि है आस्था गिल, जिसे निक्की कर रही है काफी मिस। अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर निक्की ने शेयर की एक तस्वीर, जहां निक्की दिल्ली में है, वहीं अपने बेड पर बैठकर निक्की को आ रही है आस्था की याद। इस तस्वीर को शेयर करते हुए निक्की ने लिखा, miss you already miss Aastha Gill. इतना ही नहीं, निक्की ने आस्था के बर्थडे के दिन भी शेयर किया था आस्था के साथ एक प्यार भरा पोस्ट। इसी के साथ साथ प्यारा सा केक भी किया था आस्था को गिफ्ट। आस्था के बर्थडे के दिन भी निक्की उन्हें काफी स्पेशल फील करवाती हुई आई थी नजर। जब ये दोनों केप टाउन में थे तो आस्था और निक्की एक दूसरे के साथ शेयर करते थे ढेर सारी तस्वीरें। इन दोनों ने केप टाउन में की है ढेर सारी मस्ती। लगता है केप टाउन में मिल चुकी है निक्की को सच्ची दोस्त। आपका क्या है कहना निक्की और आस्था की इस दोस्ती पर, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। टेलीविजन की लेटेस्ट न्यूज और गॉसिप के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।